दोस्तो जामिया और AMU को सरकार से मिली है फटकार सरकार बोली है कि हो जाओ CUT के लिए तैयार ने तो फिर से दुबारा हम देंगे फटकार तो सरकार से मिली है फटकार जामिया मिली है इस्लामिया को भी और अलेगर मुस्लिम इसिटी को भी अब क्या मिली है कैसे मिली है क्या sources है इस news का इस वीडियो में पूरी अच्छी तरीके से आपको बताऊंगा और साथ ही साथ आपको पता ही हो गया कि AMU, BHU, JNU, DU, जामिया और जितने भी Central University है सब में CUET के द्वारा ही admission होगा किसके लिए UG के लिए यानि undergraduate courses के लिए यानि graduations के लिए जैसे BSC हो गया, BCOM हो गया, BA हो गया इन सभी courses में जो अलिगण में, BHU में, JNU में, DU में, जामिया में, तेजपुर University में, अमभेटकर University में, इलाहबाद University में, जितने भी Central University है सब में admission होगा एक ही exam से, जिसका नाम है CUET, यानि Common University Entrance Test तो National Testing Agency form निकाल चुकी है, तो दोर कीस बात की तुरन जाईएगा, आप ज़रूर फर्म भड लिजेगा, syllabus भी अपने download कर लिजेगा, syllabus की तयारी करने लिगेगा तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि क्यों मिली है जामिया AMU को फटकार, क्योंकि इन्होंने कहा कि CUET के लिए हो जाप तयार नहीं तो फिर दुबारा देंगे आपको फटकार तो ये दिखिए Indian Express की news है कि Central यानी Central Government यानी भारत सरकार जंक्स जामिया request for limited CUET यानी जामिया ने बोला था कि हम 8 ही कोर्स के लिए CUET से admission लेंगे, 8 कोर्स के लिए, कितने? 8, 8 courses के लिए लेकिन Central बोला कि आपकी मनमानी नहीं चलेगी, बोलेंगे आज 8, कल बोलेंगे 4, परसो बोलेंगे 12, ऐसा नहीं होगा तो जामिया ने request किया था कि हमें सिर्फ इस साल 8 courses में ही admission CUET के द्वारा किजिए, तो Central ने इसको नकार दिया है, फटकार दिया वही आलिगर मुस्लिम इनिसिटी भी बोली थी कि हम minority institution है, हमें बक्ष दीजिए, हमें छोड़ दीजिए, CUET के द्वारा हमें admission नहीं लगे इस साल, अगले साल से सोचेंगे तो Education Ministry जो है, यानि शिक्षा मंत्रा नहीं बोली कि ऐसा नहीं चलेगा, जब देश के सारे Central University, CUET के द्वारा ही admission ले रहे हैं, तो आपको भी लेना पड़ेगा तो AMU में 9 तारीकों, यानि कल बैठाग बुलाई थी, और उसमें पास हो गया है कि AMU में CUET के द्वारा admission होगा बहुत लोगों confusion है, तो मैं confusion दूर कर देना चाहता हूँ, कि सिफ graduate courses में, सिफ graduate courses में, यानि under graduate courses में ही CUET के द्वारा admission होगा और PG में, और school में, 6 में, 9 में, 11 में, diploma में, certificate में, जैसे पहने होते थे admission, वैसे अभी भी होंगे admission चाहे जामिया हो, अलिगर हो, BHU हो, AMU हो, JNU हो सम्में, जो post graduate में, या स्कूल में जैसे admission हुआ करते थे, वैसे ही admission इस बार भी होंगे तो दोस्तो, central ने साफ साफ clear कर दिया है, कि जाधा तर courses में, जो की mapped होंगे, national testing agency के exam से, उसमें आपको लेना है तो आप university का website पे, तो prospectus जामिया और अलिगर निकालेगी, तभी clear होगा कितने courses का yellow admission ले रहे है तो जामिया और अलिगर में अभी prospectus इस साल नहीं आया है, बाकी बचे हुए courses के भी firm निकलने वाले है इसे ही अप्रील महीने में, चाहे 6 का, 9 क, 11 का और डिप्रोमेंचन के, अगर आपको तयारी करना है तो हमारे TBAT classes पे जरूर जाएगा TBAT classes कहां मिलेगा, pro store पे भी मिल जाएगा, या वीडियो के description में link होगा वहाँ app को download करके, app पे दियेगा number पे call करके, आप पूस सकते हैं कि आप कैसे TBAT classes से जूर सकते हैं कैसे आप live classes, recorded classes, series, उसके बाद quizzes, उसके बाद आपको notes, PDF, handwritten, सब चीज़ आपको मिलेगा, वो कैसे मिलेगा, आप एक बार app को download करेंगे, तभी तो पता चलेगा, वो app का link मिल जाएगा, वीडियो के description में तो दोस्तों, CUET के दुवारा जो admission होगा, आप unacademy के subscription ले सकते हैं, वहाँ पे चल रहा है 50%, 60% discount, क्योंकि इस साल पहली बार है, अगले साल से fees बर जाएगा, और limited dates के लिए offer है, तो unacademy पे जाएगा, तो वहाँ पे 57% जो offer है, तो वो तो offer रहेगा है, लेकिन मेरा चैनल है, जो offer चल रहेगा, उसके अलावा extra offer मिल जाएगा, किसके लिए, हमारे चैनल के benefit के लिए, और आपके लिए, मुच्वली benefit के लिए, 10% extra discount मिल जाएगा, ठीक है, तो अगर आपको CUET के तयारी करना है, क्योंकि करना ही पड़ेगा, क्योंकि AMU, JNU में, DU में, जितनी भी द के question बनाती है, तो वही लोग on Academy पर पढ़ा रहे है, तो जाहिएगा, मेरा code ज़रूर यूज किजिएगा, TB8010, कमाल की बात है कि on Academy पर कुछ free भी mock test है, वो मेरे code के द्वारा जाएगे, तो फ्री हो जाते है, तो TB8010 कमाल का code है, आपको extra benefit मिलता है, extra discount मिलता है, और बहुत स तयारी भी जादा करना पड़ेगे, तो हम लोग तयारी करवा रहे है, वीडियो का description में, अन Academy का भी link होगा, और हमारे app का भी, तो आप लोग जरूर जाहिएगा, इस वीडियो को देखने के बाद, और मुझे लगता है, कि जामिया और AMU, दोनों prospectus अपने website पे डालेगी, तब क्लियर हो जाएगा कितने courses का ये लोग करवार है, क्योंको center ने इनको फटकार तो लगाई है, आगे भी लगाती रहेगी, अगर ये लोग सरकार की बात नहीं माने तो, मुझे उम्मीद है, आपको comment में बताइएगा, आपको किस किस course की तैयारी करना चाह रहे है, बाक